Hello my friends, welcome back to the channel Ashish sir. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले गोंडवाना यूनिवर्सिटी गढ़चिरौली की। जैसे कि आप सभी को पता है, एग्जामिनेशन की लेटेस्ट अपडेट में लेकर आने की कोशिश करता रहता हूँ। अगर आपको मेरा एफर्ट अप्रिशिएट करना है तो आप चैनल को Subscribe कर सकते हैं और साथ ही साथ उसके बाजू में जो बेल आइकन है उस पर ऑल पर क्लिक करके आप फ्यूचर में आने वाले सारे नोटिफिकेशन की जानकारी पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर उन्होंने सर्कुलर रिलीज़ किया 10 सितंबर के दिन ही और रात को तकरीबन नौ साढ़े नौ बजे ये सर्कुलर अपडेट किया गया है उनकी वेबसाइट पर। उन्होंने कुछ पॉइंटर्स में इस सारी चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश की है। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि ये जो एग्जामिनेशन है वो रेगुलर स्टूडेंट और atkt backlog स्टूडेंट के लिए भी ली जाएगी और एग्जामिनेशन का जो पैटर्न होगा वो MCQ पैटर्न में लिया जाएगा। पॉइंट नंबर 3 में उन्होंने कहा है कि यहाँ पर जो एग्जामिनेशन से रिलेटेड पैटर्न की हम बात करें, जो टाइम टेबल की बात करें, वो पा-, 5 तारीख से शुरू हो जाएगा। यानी आपकी जो एग्जा-, लेखी परीक्षा, जो रिटन एग्जामिनेशन है वो 5 अक्टूबर से शुरू होने के चांसेस है। यहाँ पर चौथे पॉइंट में उन्होंने क्लियरली कहा है कि आपकी जो एग्जामिनेशन होगी वो 75 मिनट की होगी। यस, बाकी की यूनिवर्सिटी 1 घंटे का पेपर ले ले, लेकिन ये यूनिवर्सिटी 75 मिनट का पेपर ले रही है, सवा घंटे का पेपर। पाँचवें पॉइंट में उन्होंने क्लियरली कहा है कि पा-, आपको टोटल 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए जाएंगे, हर क्वेश्चन पर एक मार्क, यानी आपको 50 क्वेश्चंस के आंसर सॉल्व करने होंगे। यहाँ पर किसी भी तरीके का निगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी अगर आपका कोई आंसर गलत हो जाता है तो आपको यहाँ पर माइनस मार्क मिलने वाले नहीं है। पॉइंट नंबर 6 में उन्होंने क्लियरली कहा है कि यहाँ पर ऑनलाइन के लिए पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, यूनिवर्सिटी के थ्रू आपको भेज दिया जाएगा 18 सितंबर के बाद। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, 25 सितंबर तक उस एप्लीकेशन या उस लिंक द्वारा अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को अपडेट कर देना है, रजिस्ट्रेशन करवा लेना है। उसके बाद पॉइंट नंबर 7 में उन्होंने कहा है कि एग्जामिनेशन के लिए आपको एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन चाहिए, लैपटॉप, डेस्कटॉप या टैबलेट की ज़रूरत होगी और गुड, अ, इंटरनेट फैसिलिटी के साथ। पॉइंट नंबर 8 में उन्होंने कहा है कि एक समय पर आपको स्क्रीन पर सिर्फ एक ही क्वेश्चन दिखाई देगा, आप उस स्क्रीन, आ, आंसर दे सकते हो, उत्तर देता वो न देता, यानी एग्जाम, आंसर आता है तो आप हाँ बोलिए, नहीं आता तो आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपने एक बार किसी चीज, आ, क्वेश्चन का मार्किंग कर लिया है तो आप उसका आंसर चेंज नहीं कर सकते, या आपने किसी सॉल्व क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया तो आप उस क्वेश्चन को देख भी नहीं सकते, यानी आप जिस क्वेश्चन पर हो उसके पहले के क्वेश्चन और उसके आने वाले क्वेश्चंस को आप देख नहीं सकते। पॉइंट नंबर 9 में उन्होंने क्लियरली कहा है कि यहाँ पर आप किसी भी तरीके से क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं कर सकते। पॉइंट नंबर 10 में इन्होंने कहा कि घर पर बैठे-बैठे ही आपको एग्जामिनेशन देनी है। पॉइंट नंबर 11 में कहा, कहा है कि आपका 100% सिलेबस पर एग्जामिनेशन होने वाला है।
पॉइंट नंबर ट्वेल्व में उन्होंने कहा है कि जो बच्चे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर या तालुका लेवल पर या छोटे-छोटे शहरों में हैं वो सारे बच्चे ऑनलाइन पद्धति से एग्जामिनेशन दे सकते हैं, लेकिन जो बच्चों के पास ऑनलाइन की सुविधा नहीं है वो बच्चे ऑफलाइन तरीके से एग्जामिनेशन दे सकते हैं। उन्हें अपने परीक्षा केंद्र तक आना होगा और ओएमआर तरीके से उनकी एग्जामिनेशन ले सक ली जाएगी। लेकिन अगर जिन बच्चों को ऑनलाइन एग्जामिनेशन देने की इच्छा है वो भी एग्जामिनेशन दे सकते हैं, लेकिन जो बच्चे ऑफलाइन ऑप्ट कर रहे हैं उन्हें भी अपना रजिस्ट्रेशन 25 सितंबर तक यूनिवर्सिटी के पास कराना होगा अपने कॉलेजेस के माध्यम से। यहाँ पर पॉइंट नंबर 14 में क्लियरली कहा है कि अगर किसी कारणवश इलेक्ट्रिसिटी की इशू आती है या इंटरनेट की डा-, सुविधा डाउन हो जाती है तो ऐसे टाइम पर आपको यहाँ पर पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। आप आने वाले उस एग्जामिनेशन टाइम के 8 घंटे के अंदर जैसे ही रिकवरी होती है इंटरनेट या इलेक्ट्रिसिटी के, आप वापस से लॉगिन कर सकते हैं और आपने जहाँ पर एग्जामिनेशन छोड़ा था वहाँ से आपकी एग्जामिनेशन कंटिन्यू हो जाएगी। यहाँ पर पॉइंट नंबर 15 में उन्होंने क्लियरली कहा है कि यहाँ पर किसी भी तरीके से, यहाँ पर किसी भी तरीके से अगर बच्चे को एग्जामिनेशन देने से वो चूक जाता है तो ऐसे बच्चों को वापस से दूसरा मौका दिया जाएगा, लेकिन इसके लिए बच्चों को अपने कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी को इन्फॉर्म करना होगा और ये इन्फॉर्मेशन एग्जामिनेशन के 7 दिन के अंदर इन्फॉर्म करना है और ऑनलाइन पद्धति से उनकी दूसरी बार एग्जामिनेशन ली जाएगी। इसकी बात अब उनको समझ के रखनी है, यानी सेकेंड अटेम्प्ट में आपको ऑफलाइन का मौका नहीं दिया जाएगा। पॉइंट नंबर 16 में उन्होंने क्लियर कहा है कि ये एग्जामिनेशन पैटर्न सिर्फ और सिर्फ, अ, इसी साल के यानी 2020 की बैच के लिए ही एप्लीकेबल होगा। 25 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक मॉक टेस्ट का अरेंजमेंट किया जाएगा। पॉइंट नंबर 18 में उन्होंने कहा है कि इस एग्जामिनेशन की किसी भी तरीके के आंसर की रिलीज नहीं की जाएगी और रिवैल्यूएशन का मौका भी नहीं दिया जाएगा। अगर बच्चे को किसी भी तरीके की डिफ़िकल्टी आती है, स्टूडेंट्स को कोई भी अड़चन आती है, तो वो अपनी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट कर सकता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको गोंडवाना यूनिवर्सिटी के सर्कुलर में किसी भी तरीके की डिफ़िकल्टी नहीं है। अगर आपको किसी भी तरीके की डिफ़िकल्टी आती है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा रेगुलर अपडेट बहुत ज़-, पसंद आता है, आप मेरे काम को अप्रिशिएट करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जाइए नहीं और उसके बाजू में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि इसी तरीके की अपडेट आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे। मिलता हूँ मैं आपको अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।